हाँ तो भाई आप शायद दस हज़ार रेंज के अंदर बेस्ट 5G phone ढूंढ रहे हैं तो मैं आपको पांच बेस्ट फ़ोन के बारे में बता रहा हूँ और ये पांच मोबाइल काफ़ी ज़बरदस्त है। जैसे कि इसमें आपको चार जी बी से लेकर छः जी बी का रैम मिलेगा, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ, एंड इसमें आपको छः हज़ार एम एच का Battery भी मिलेगा। एंड भाई इनका कैमरा सच में काफ़ी ज़बरदस्त मिलने वाला है। और एक बात, मैं दस हज़ार बोलकर बारह तेरह हज़ार का फ़ोन नहीं दिखाऊंगा जैसे आदर्श यूट्यूबर कर रहे हैं, लेकिन हाँ पाँच सौ रुपये इधर उधर हो सकता है क्योंकि फ़ोन का प्राइस फिक्स नहीं रहता है, कभी ज़्यादा कभी कम होता रहता है। तो चलिए मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ, आप लाइक शेयर कमेंट करना स्टार्ट कर दीजिए। तो भाई इस लिस्ट में नंबर पाँच पे है रियलमी का सी सिक्सटी फाइव फाइव जी। इस फ़ोन का डिज़ाइन दोस्तों काफ़ी अच्छा है, रियलमी का नया ट्रेंडी वॉच डिज़ाइन मिलता है इसमें, और उसी के साथ इसमें 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी लेंस भी दिया है। हाँ मुझे पता है कि आप लोग अभी पूछोगे कि भाई इसका कैमरा कैसा है, तो जी हाँ दस हज़ार के हिसाब से इस फ़ोन का कैमरा काफ़ी अच्छा है। और अगर आप चाहो तो इस फ़ोन से आप फुल एच डी वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे, और उसी के साथ इस फ़ोन के कैमरा में टेन एक्स जूम का भी ऑप्शन दिया गया है। और अब अगर बात करें Display के बारे में तो भाई देखो नॉर्मली ऐसे दस हज़ार रेंज के अंदर full view punch hole display और 5G phone ऐसे देखने को नहीं मिलता है अच्छा ब्रांड के अंदर, लेकिन भाई इसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा। जैसे कि इसमें 6.67 इंच का एच डी प्लस Display दिया गया है 120 रिफ्रेश रेट का। तो ये दोस्तों इसका एक बहुत ही हाईलाइट पॉइंट बन जाता है क्योंकि इसका Display जो है काफ़ी स्मूथ होने वाला है एंड Display ब्राइटनेस इसमें 500 निट्स का दिया गया है। और उसी के साथ पंच होल में फ्रंट सेल्फी कैमरा भी है आठ मेगापिक्सल का। बाकी रियलमी का ये वाला phone I P fifty four water and dust resistant के साथ आता है, यानी कि इसमें अगर थोड़ा बहुत पानी का छींटा पड़ेगा तो उतना ज़्यादा कुछ होगा नहीं। बाकी अगर बात करें इस फ़ोन की Battery के बारे में तो भाई इसमें पाँच हज़ार एम एच की Battery है और ये अठारह वाट का चार्जिंग को सपोर्ट करता है। तो Battery बैकअप ये वाला फ़ोन काफ़ी अच्छी तरीके से दे देगा आपको। और फ्री फायर खेलने के लिए इस फ़ोन में आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड का प्रोसेसर मिलेगा, जो कि एक 5G प्रोसेसर है और काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। तो इस फ़ोन में आप फ्री फायर जैसे गेम को काफ़ी स्मूथली प्ले कर पाएंगे। लेकिन इसमें चार जी बी रैम है और इसको बूस्ट करके आप सिक्स जी बी तक कर पाओगे और स्टोरेज इस फ़ोन में सिक्सटी फोर जी बी का है। और भाई वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है, आप लोग वीडियो देख लेते हो लेकिन लाइक शेयर कमेंट कुछ भी नहीं करते। प्लीज़ कीजिएगा, हमें अच्छा लगेगा। और अब प्राइस के बारे में बताने से पहले इसका प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो भाई इसका Display अच्छा है, प्रोसेसर अच्छा है, डिज़ाइन भी काफ़ी शानदार है और कैमरा भी ठीक ठाक इसमें मिल जाता है। लेकिन इसमें आपको रैम और स्टोरेज कम मिलेगा और इसमें चार्जिंग स्पीड भी थोड़ा सा कम है और सिंगल स्पीकर है और इसका Display एमोलेड नहीं है। और इस फ़ोन का प्राइस फिलहाल दस हज़ार पाँच सौ रुपये है और जैसे कि मैं आपको पहले ही बताया था पाँच सौ रुपये इधर या फिर उधर हो सकता है, बट अगर आपको पसंद आ रहा है तो इसको आप ले सकते हैं, नहीं तो इसको स्किप कीजिए और नंबर चार के बारे में जानिए। तो ये है इंडियन ब्रांड लावा युवा 5G जो कुछ ही दिन पहले लॉन्च हुआ है।
एकदम नया फ़ोन है और भाई ये वाला फ़ोन लुकिंग वाइज भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, जैसे कि देख रहे हैं। फ़ोन की बैक साइड में ग्लास ग्लॉस बैक दिया गया है और दस हज़ार रेंज के अंदर किसी भी फ़ोन में ऐसा डिज़ाइन आपको देखने को नहीं मिलेगा। और उसी के साथ इसका कैमरा डिज़ाइन भी आप नोटिस करो कितना शानदार लग रहा है। बाय द वे इसमें आपको 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी लेंस मिलेगा और इस कैमरा से आप फुल एचडी वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। बाकी Display के बारे में बात करें तो भाई इसमें 6.5 इंच का H D plus ninety refresh rate का एक पंच होल Display मिलता है और इसमें 8 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा भी है। तो इसका Display प्राइस के हिसाब से ठीक ठाक ही है और उसी के साथ साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर इस फोन में दिया गया है। और गेम प्ले करने के लिए इसमें यूनिसॉक का टी सेवन फाइव जीरो का प्रोसेसर है और ये ऑक्टा कोर 5G प्रोसेसर है जो कि सिक्स एन एम पर बेस्ड है और उसी के साथ इसका एन टू स्कोर three lakh sixty thousand plus है। तो अगर आप चाहे तो इस फोन में आप फ्री फायर जैसे गेम को काफ़ी स्मूथली प्ले कर पाएंगे, बट पबजी प्ले करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। And guys out of the box ये वाला फ़ोन एंड्रॉयड 13 के साथ आएगा, लेकिन इसको एंड्रॉयड 14 में अपग्रेड किया जा सकता है। इसमें फोर जी बी का रैम है और बूस्ट करके आठ जी बी रैम करा जा सकता है और उसी के साथ इसमें एक सौ अट्ठाईस जी बी का स्टोरेज भी है। तो ये एक इसका गुड पॉइंट बन जाता है। और उसी के साथ इसमें पाँच हज़ार एम एच का Battery भी मिलेगा और ये अठारह वाट का चार्जिंग को सपोर्ट करता है। और अब अगर प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बात करें तो भाई इसमें स्टोरेज ज़्यादा है, कैमरा इसका ठीक है, डिज़ाइन शानदार है, क्लीन यूआई मिलता है, Battery भी ठीक ठाक है, लेकिन इसमें रैम थोड़ा सा कम है और इसका Display थोड़ा सा और ज़्यादा स्मूथ होना चाहिए था। और जैसे कि फ़ोन कुछ ही दिन पहले लॉन्च हुआ है और फिलहाल अभी एंड्रॉयड 15 लॉन्च होने वाला है, तो उस हिसाब से इसमें एंड्रॉयड 14 होना चाहिए था, बट इसमें भाई एंड्रॉयड 13 है, तो ये एक इसका नेगेटिव पॉइंट बन जाता है। फिलहाल इस फ़ोन का प्राइस दस हज़ार रुपये है। क्या पता आपका वीडियो देख रहे हो प्राइस बढ़ भी सकता है कम भी सकता है, एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। और पसंद नहीं आया तो चलिए तीन नंबर के बारे में बात करते हैं। तो ये है redmi 13C 5G, काफ़ी शानदार फ़ोन है, गुड लुकिंग डिज़ाइन है, पर इसका बैक पैनल प्लास्टिक का है और इसमें डुअल रियर कैमरा है, 50 मेगापिक्सल का मेन और साथ में एक डेप्थ सेंसर भी है। इस फोन की कैमरा से आप फुल एचडी वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। दोस्तों इस फोन को मैं अनबॉक्सिंग रिव्यू भी किया था और इसका कैमरा भी टेस्ट किया था, कैमरा इसका ठीक ठाक ही है। उसी के साथ अगर Display के बारे में बात करें तो भाई इसमें 6.74 इंच का H D plus ninety refresh rate का Display दिया गया है गोरिल्ला ग्लास 3 प्रोटेक्शन के साथ, और इसका Display ब्राइटनेस 600 निट्स का है और उसी के साथ एक 8 मेगापिक्सल का front selfie camera drop notch में है। एंड ये रहा इसका कुछ कैमरा सैंपल। अगर आप लोगों को इस फोन के बारे में और ज़्यादा डिटेल में जानकारी चाहिए तो आप फुल वीडियो देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। बाकी अगर परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो भाई इसमें मीडियाटेक का डायमेंसिटी 6100 प्लस का चिपसेट दिया गया है जो कि एक पावरफुल प्रोसेसर है और ये डुअल 5G सिम को सपोर्ट भी करता है। एंड उसी के साथ इसमें फोर जी बी रैम है, लेकिन इसको बूस्ट करके आप आठ जी बी तक कर पाओगे, पर इसमें एक सौ जी का स्टोरेज है, तो ये इसका गुड पॉइंट बन जाता है। तो इस फ़ोन से आप फ्री फायर जैसे गेम को काफ़ी स्मूथली प्ले तो कर ही पाएंगे। उसी के साथ इस फ़ोन में दोस्तों हमने पबजी भी प्ले करके देखा था, काफ़ी स्मूथली प्ले हुआ था और जैसे कि आप देख भी रहे हैं। और अब सबसे लास्ट में अगर बैटरी के बारे में बात किया जाए तो भाई इसमें 5000 हज़ार एम एच का बैटरी मिलेगा और ये 18 वाट का चार्जिंग को सपोर्ट करता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो फ़ोन भाई काफ़ी अच्छा है, इसके साथ आप जा सकते हैं। इसका प्राइस फ़िलहाल amazon पर दस हज़ार पाँच सौ रुपये है, कभी-कभी ये दस हज़ार में भी मिल जाता है, तो आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बाकी आप अगर अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ यार इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। काफ़ी मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, आप एक लाइक करोगे तो कुछ होगा नहीं, बट आपका एक लाइक से मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगा, तो प्लीज़ कर दीजिएगा और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखिए। और अब बात करते हैं नंबर टू के बारे में। तो ये वाला फ़ोन दोस्तों आपको डेफिनेटली पसंद आएगा क्योंकि अच्छा ब्रांड का फ़ोन है। जी हाँ, ये है सैमसंग का गैलेक्सी एम फोर्टीन 5G। काफ़ी शानदार फ़ोन है दोस्तों। बैक साइड में प्लास्टिक बैक डिजाइन है और इसमें ट्रिपल रियर कैमरा है, 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी लेंस है और 2 मेगापिक्सल करके दो और लेंस देखने को मिलता है। एंड इसका कैमरा अच्छा है दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हो कुछ फोटो सैंपल आप लोगों के सामने है और इस फोन से अप टू फुल एच डी तक वीडियो रिकॉर्ड किया जा सकता है। और अगर इसका डिस्प्ले के बारे में बात किया जाए तो इसमें दोस्तों 6.6 इंच का full H D plus ninety refresh rate का एक एल सी डी डिस्प्ले पैनल है और डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए गोरिल्ला ग्लास 5 का भी यूज़ देखने को मिलता है। तो ओवरऑल इसका डिस्प्ले काफ़ी अच्छा है, लेकिन इसमें सेल्फी कैमरा ड्रॉप नॉच में है बट 13 मेगापिक्सल का, तो ये एक इसका गुड पॉइंट बन जाता है। लेकिन अब तक जितने भी फ़ोन के बारे में हम लोग बात किए उन सभी में बस 8 मेगापिक्सल का कैमरा था। और अब अगर परफॉर्मेंस के बारे में बात किया जाए तो भाई इसमें सैमसंग का खुद का एक्सिनोस 1330 का ऑक्टा कोर प्रोसेसर दिया गया है, जो कि एक अच्छा प्रोसेसर है और उसी के साथ इसमें फोर जी बी का रैम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज है। तो इस फोन में आप फ्री फायर जैसे गेम को काफ़ी स्मूथली प्ले कर पाएंगे। एंड उसी के साथ दोस्तों इस फोन में बैटरी, जी हाँ, छः हज़ार एम ए एच का दिया गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है और ये 25 वाट का फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। सो अगर आप ऐसा वैसा ब्रांड का फ़ोन लेना नहीं चाहते हैं तो मेरे हिसाब से आपको ये वाला फ़ोन ज़रूर लेना चाहिए। और अब अगर प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बात करें तो भाई इस फ़ोन में ऑलमोस्ट सब कुछ अच्छा है, लेकिन बस रैम थोड़ा सा कम मिलता है और सेल्फी कैमरा इसमें ड्रॉप नॉच में है। इनफैक्ट अभी इस फ़ोन का प्राइस दस हज़ार भी नहीं है, नौ हज़ार पाँच सौ रुपये है amazon पर, जैसे कि आप देख रहे हो। तो इसको भी आप ले सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। भाई देखो बहुत ही मैंने इस वीडियो बना रहा हूँ तो एक लाइक जरूर आशा कर सकता हूँ, तो प्लीज़ कर दीजिएगा और कमेंट में मुझे ज़रूर बोलिए आप कहाँ से वीडियो देख रहे हैं। और अब नंबर वन पे दोस्तों, अगर आपका बजट सच में दस हज़ार ही है, आप ज़्यादा खर्च कर नहीं पाएंगे, तो आप बिल्कुल आंख बंद करके इस फ़ोन को ले सकते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Poco M six Pro 5G के बारे में। काफ़ी ज़बरदस्त फ़ोन है दोस्तों, डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है फ़ोन का। इसका बैक पैनल प्रीमियम ग्लास का है और उसी के साथ इसमें डुअल रियर कैमरा भी है। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी लेंस है और साथ में 2 मेगापिक्सल का एक माइक्रो लेंस दिया गया है। तो कैमरा क्वालिटी इस फ़ोन का ठीक ठाक ही है। कुछ फोटो सैंपल आप लोगों के सामने है जैसे कि आप देख रहे हो। बाकी अगर इस फोन के डिस्प्ले के बारे में बात किया जाए तो इसमें दोस्तों 6.7 इंच का full H D plus ninety refresh rate का Display दिया गया है और ये एमोलेड नहीं है, एलसीडी पैनल है, पर इसमें एक छोटा सा पंच होल में फ्रंट सेल्फी कैमरा है आठ मेगापिक्सल का। तो इस फोन का Display भी काफ़ी अच्छा है, ब्रेजल्स काफ़ी ज़्यादा कम है, फुल व्यू Display का एक्सपीरियंस मिल जाएगा आपको। एंड अब अगर परफॉर्मेंस के बारे में बात किया जाए तो भाई इसमें स्नैपड्रैगन फोर जेन टू का प्रोसेसर है और उसी के साथ इसमें सिक्स जी बी रैम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज है। दैट्स वाई मैं आप लोगों को बता रहा था कि इस फोन को आप खरीद सकते हो। बाकी अगर अदर्स फीचर्स के बारे में बात किया जाए तो इसमें भाई साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर है, आर ब्लास्टर है और थ्री पॉइंट फाइव का ऑडियो जैक भी देखने को मिल जाएगा। और अब सबसे लास्ट में इसमें भाई पाँच हज़ार एम एच का Battery है, लेकिन ये अठारह वाट का चार्जिंग को सपोर्ट करता है, पर इसका बॉक्स में आपको साढ़े बाईस वाट का चार्जर मिलेगा। बाकी प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बात करें तो भाई देखो दस हज़ार के हिसाब से ये वाला फ़ोन काफ़ी बेस्ट है। दस हज़ार में इससे ज़्यादा कुछ मिलेगा नहीं, लेकिन हाँ इसमें आपको ब्लॉटवेयर काफ़ी ज़्यादा मिलेगा, तो वो ही एक कॉन्स मान सकते हैं। नहीं तो आप दोस्तों दस हज़ार के हिसाब से इस फ़ोन को ले लीजिए, काफ़ी सही रहेगा। आपका सब कुछ सही हो गया, प्लीज़ मुझे भी सही कर दीजिए। इस वीडियो को एक लाइक करने के बाद इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा और प्लीज़ एक कमेंट कर दीजिएगा आप लोगों को ये वाला वीडियो कैसा लगा। फिलहाल इस फोन का प्राइस यानी कि पोको एम सिक्स प्रो का प्राइस फ्लिपकार्ट पर दस हज़ार रुपये है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाइए बाय कर लीजिए और मिलेंगे और एक वीडियो में। बाय।